पूर्वी ब्यूटी एंग फैशन में आपका स्वागत है मैं हूँ उत्पली चौधरी आज हम बात करेंगे डैंडर्फ की तो आई शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले मैं आपसे बोलना चाहूंगा चैनल आपने अभी तक सब्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्क्राइ दोनों में यह समस्या हो सकती है डैंडर्फ या रूसी बढ़ने के कारण स्कल्प गंदा होने लगता है और बाल जढ़ने की समस्या होने लगती है डैंडर्फ होने पर रूखी परतदार तोचा की समस्या बढ़ जाती है डैंडर्फ के पीछे कई कारण में जमा गंद की धूल मिट्टी के कारण संपर्क में आना गंदे हेलमेट को पहनना आदि इन कारणों के चलते स्कल्प और बाल बाल गंदे हो जाते हैं डेंडर्फ के पीछे लाइपस्टायल से जुड़ी कुछ खराब आदेतें भी हो सकते हैं तो क्या देते हो सकती हैं वो भी आपको बता रहा हूं स्टायलिंग पोड़क्त का इस्तेमाल ज्यादा करना बालों को स्टायल करने के लिए बाजार में कई तरह के उत्पाद आ गए हैं जैसे जेल, बैक्स, हेर स्प्रे आदि इन पोड़क्त में अलकुओल का लेवल ड्राई हो जाता है और स्कल्प में खुजली होने लगती है आपका स्कल्प जितना ड्राई होगा उतना ही ज्यादा डेंडर्फ होगा गलत सेंपू का इस्तिमाल करना है अगर आप सोच रहे हैं कि डेंडरफ होने पर एंट्री डेंडरफ सेंपू का इस्तिमाल करना काफी है तो ऐसा नहीं है केबल एंट्री डेंडरफ सेंपू का इस्तिमाल करके डेंडरफ कम नहीं होगा ज्यादे तर लोगों के scalp में dry dendruff हो जाता है अगर shampoo ज्यादा चिप चिपा होगा तो ये scalp में चिपक जाएगा इसलिए dendruff होने पर mild shampoo का इस्तेमाल करना चाहिए जिसमें खुस्पू मौजूद ना हो बालों को जल्दी जल्दी धोना अगर आप बालों को जल्दी जल्दी धोते हैं तो dendruff की समश्या हो सकती है अगर आप रोज बालों को shampoo करेंगे तो बालों का natural oil खटम हो जाता है Natural Isle खत्म हो जाने कि करण बालों में डंडरफ कहीं डंडरफ की समस्या बढ़ जाते है बालों को हफ्ते में 2-3 बार धो सकते हैं जो लोग बालों को रोज ढूते हैं उनके स्कल्प में डंडरफ होने की असंका ज्यादा होती है Healthy Diet का सेबन करना अगर आपके स्कल्प में डेंडफ बाढ़ रहा है तो इसका एक करण खरब डाइट भी हो सकती है अपनी डाइट में ताजे फल और सब्जियों को सामिल करें डाइट में ओमेगा 3 फैटी एसिट का भी सेवन करना चाहिए हमारे डाइट बाल और इसकीन की सहत के लिए एहम भूम का निवाते हैं बालों को जल्दी बालों को हिल्दी रखने के लिए नट्स और सीट्स को अपनी डाइट में सामिल करें बालों को ना बांदा, जिन लोगों के बाल लंबे होते हैं, उन्हें अपने बालों को बांद कर रखना चाहिए, बाल ना बांदने के करण धूल मिटी बालों में चिपक जाती है, इससे डेंडर्फ की समस्या बढ़ जाते है, अगर आपके बाल लंबे नहीं हैं, तो बाहर निकलने से पहले बालों को रुमाल या सकर्फ से ढखना चाहिए इस से बालों में गंदकी नहीं चिपकेगी। तो यह था हमारा आज का वीडियो मुझे उम्मीद है आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया होगा तो कमेंट करके बताएं वीडियो लाइक पी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें धन्यवाद